मंडी जिला में आरंबिक अवस्था में लंबी वीवारियों का पता लगाने के लिए मुख्यमंत्री निरोग केंदर की शुरुवात की गई ADC मंडी जतिनलान ने मंडी जोनल अस्पताल में इसका बेदिवत शुवारम किया उन्होंने इस दोरान बताया कि मुख्यमंत्री निरोग योजना की तहट स्तापित इस निरोग के इंदर का मकसद लोगों को बहतर स्वास्ते जान सुविधा देना है जिससे आरामबिक अवस्ता में ही स्वास्ते समस्याओं के बारे में पता लगाया जा सकेगा इसके साथ ही स्वास्ते समस्याओं के सीघर निदान एवं जिसका मिलने से लंबी अबदी तक रहने वाले बीमारियों से बचाप किया जा सकेगा जोनल अस्पताल मंडी में स्तापित मुख्यमंत्री निरोग के इंदर में सामानिय स्वास्ते परिक्षन के इतहत ब्लेड सुगर प्रिक्षन, रक्चा प्रिक्षन, इत्याति तथा अन्या लैप प्रिक्षन की सुविदा जिन्ता को मिलेगी साथ ही यहां पर OPDB बनाई गई है जहां पर बबीन बीमारियों के मिरीजों की जांस की सुविदा मिलेगी इस के इंदर में सभी 18 वर्सों से उपर की आयू के लोगों की आरंबिक बीमारियों की सिक्रीनिंग की जाएगी और उन्हें जरूरत होने पर तुरंत इलाज भी दिया जाएगा इससे आरंबिक अवस्ता में स्वास्ते समस्याओं का पता लग जाएगा और समेपर उपेगुत उपचार से नौन कम्यों केवल डिसीजस से बचाब होगा EDC मंडी जतनलान ने उमीद जाहिर करते हुए कहा कि मंडी वास्यों की बहतर सेहत को समर्पित ये निरोग के इंदर स्वास्ते मंडी के निर्माण में सहायक सिध होगा ये जो हमारा निरोग सेंटर का गाटन हुआ है ये जो हमारा निरोग सेंटर है ये हमारी जो CMO साब और उनकी टीम को पहले दवाद में बहुत बदाई देना चाहता हूँ इसमें उन्होंने बहुत अच्छा काम किया हमारे जिन रोक सेंटर है इसमें हमारी जो हेल्थ टीम है पूरे टाइम ये कोशिश करेगी कि हमारे मंडी जिले के जितने भी 18 वर्ष उपर के व्यक्ति जिनको कोई भी नॉन कम्मुनिकेबल डिजीज है जो जैसे कि हमारी कैंसर होते हैं बीपी है डाइबटीज है इन सब डिजीजिस को और ये सब जो बिमारिया है ुन से बचाव है तू एक पहल है और इसमें हमारी पूरी हेल्थ टीम इसको पूरी तरह मॉनिटर करेगी हमारे व्यक्ति हैं इनकी हेल्थ की पूरी जहाच होगी और जिस भी व्यक्ति को कोई भी प्रॉब्लम पाई जाती है उसको इमेजेटली उसकी ट्रीटमेंट दी जाएगी नहीं तो हर साल उस व्यक्ति का चेक अब होगा उसकी स्क्रीनिंग होगी और इस मादेम साम में ये इंशूर करेंगे कि हमारे मंडी जिले में जितने भी हमारे 18 साल से उपर व्यक्ति हैं उनकी सेहत अच्छी रहे और उनको अगर कोई भी परिशानी या कोई दिक्कत है उसका जल्द से जल्द इलाज किया जाए